NSG, national security guard, black cat commando. अगर मैं इस जनरेशन की बात करूं तो मुंबई में जब अटैक हुआ था सन 2008 में, तो हम लोगों ने NSG के लाइव ऑपरेशन को देखा था कि किस तरह वो लोग हेलीकॉप्टर के थ्रू नीचे उतर रहे थे, रोप के थ्रू नीचे उतर रहे थे हेलीकॉप्टर से, और उन्होंने किस तरह Operation black tornado को अंजाम दिया था। तो आज मैं प्रखर श्रीवास्तव आपसे बात करूंगा national security guard के बारे में। आज हम बात करेंगे ब्लैक कमांडो के बारे में। सो, बहुत कुछ है जानने को इस वीडियो में। Do subscribe Guru Ghantal and don't forget to press the bell icon. ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए। निकल पड़ते हैं आज के सफ़र पर। दोस्तों, national security guard, हमारे देश में बहुत सारी फोर्सेस काम करती हैं। इंडियन आर्म फोर्सेस जिसमें Indian navy, Indian air force, Indian army, then there after बहुत सारी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं। उन्हीं में से एक फोर्स है जिसको स्पेशल पर्पस के लिए क्रिएट किया गया था, जिसका नाम है NSG, जिसको हम लोग कलिक्युअली मतलब बोलचाल की भाषा में यूजुअली हम लोग ब्लैक कमांडो कहते हैं या ब्लैक कैट भी कहते हैं। असल में 1986 में Parliament की एक एक्ट बनाई गई थी जिसका नाम था national security guard act 1986। उसी के तहत NSG बनाई गई थी और इसके बनाने के पीछे कई सारे रीज़न थे, क्योंकि 1980 के दौर में इंडिया ने बहुत सारे अटैक देखे। हमारे देश की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या देखी, then there after Akshardham पे अटैक देखा। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें थीं जिसने इनिशिएट किया NSG को बनाने में, चाहे वो Operation Blue Star हो, then there after चाहे वो इंदिरा गांधी की हत्या हो thirty first of October nineteen eighty four, फिर चाहे वो अक्षरधाम का वो अटैक हो जो गुजरात में हुआ था। कई सारी ऐसी एक्टिविटीज़ ने Parliament को इस एक्ट को पास करने के लिए मजबूर किया और NSG का जन्म हुआ। ये ऑपरेट करती है दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में, और ये टास्क ओरिएंटेड फोर्स है, मतलब ये हमेशा आपका एक्टिव नहीं रहते हैं, इन्हें टास्क दिया जाता है। जैसे indian army क्या है, वो हमेशा एक्टिव रहती है। indian army का काम क्या है, बॉर्डर को गार्ड करना। NSG एक तरह की टास्क ओरिएंटेड फोर्स है जिसके मेनली दो फॉर्म हैं। पहला स्पेशल एक्शन ग्रुप, जिसमें indian army के ही पर्सनल होते हैं और इनको मेन ऑफेंसिव और द स्ट्राइक विंग कहा जाता है NSG का। और दूसरा है स्पेशल रेंजर ग्रुप्स, जिसमें स्टेट पुलिस फोर्स और सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स के पर्सनल होते हैं और इनका मेनली काम होता है वीआईपी सिक्योरिटीज़ को मेंटेन करना। तो यूजुअली NSG दो तरह के ग्रुप में डिवाइडेड है, एक है स्पेशल एक्शन ग्रुप और एक है आपकी special rangers group. The head of the NSG, जो NSG का हेड होता है वो डायरेक्टर जनरल होता है और इसको सेलेक्ट करती है और अपॉइंट करती है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, क्योंकि NSG ministry of home affairs के अंडर में वर्क करती है। द NSG को काउंटर टेररिस्ट अटैक को हैंडल करने के लिए मेनली इसका निर्माण किया गया। इनका काम है जितने भी हाईजैकिंग टास्क होती हैं उनको काउंटर करना, ठीक है, चाहे वो ज़मीन पर हो, पानी में हो, एयर में हो, ठीक है। अ, इनको बॉम्ब डिस्पोजल करना सिखाया जाता है, search, detection and neutralisation of the IED, post blast investigation, hostage rescue mission, मतलब अगर किसी को बंदी बना लिया गया हो तो उसको किस तरह छुड़ाना है, ये भी NSG का मेन टास्क में से एक होता है। और पर्सनली हम लोग, अ, जो NSG पर्सनल गए उनको हम लोग black cat commando कहते हैं। इन्हें black cat commando इसलिए कहते हैं क्योंकि इनकी ब्लैक आउटफिट होती है और ब्लैक कैट इंसिग्निया होती है इनके यूनिफॉर्म पर, इसीलिए इन्हें ब्लैक कैट कहा जाता है। ये जो स्क्रीन पर आप लोगों को नज़र आ रहे हैं ये आपके black cat commando हैं। अब मैं आपको इनके कुछ इंपॉर्टेंट ऑपरेशंस के बारे में बताऊंगा जो कि black cat commando ने, मतलब कि NSG ने अभी तक हमारे देश में सक्सेसफुली अंजाम दिए हैं। सबसे पहला operation black thunder, Golden Temple Amritsar during 1986 and 1988। Operation blue star आप लोगों, आप लोगों को याद होगा। उसके बाद दोस्तों Operation Black Thunder हुआ था Golden Temple में छुपे और सारे आतंकवादियों को निकालने के लिए, जिसको अंजाम दिया था NSG ने, black cat commando ने। Operation Ashwamedh, IC four two seven Indian Airlines hijacking, उसको कौन भूल सकता है, ठीक है दोस्तों। तो Operation Ashwamedh, अ, वहाँ के लोगों की रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए, मतलब जिनको कांधार ले जाया गया था इंडियंस को हाईजैक कर कर उनको वापस लाने के लिए इन्होंने ऑपरेशन चलाया था, Operation Ashwamedh. ऑपरेशन थंडरबोल्ट और विजय शक्ति, Akshardham Temple पे जो अटैक हुआ था गुजरात में 2002 में, उसको कॉम्बैट करने के लिए, उसको काउंटर करने के लिए ऑपरेशन थंडरबोल्ट चलाया गया था। एंड द लास्ट, सबसे important operation, operation black tornado, Mumbai attack 26/11 आपके भी जहन में ताज़ा होगी, मेरे भी जहन में ताज़ा है कि किस तरह हम लोगों ने पहली बार किस कमांडो पर्सनल को हेलीकॉप्टर से नीचे आते देखा था रोप के थ्रू और काउंटर अटैक करते देखा था। And it was a surreal experience for us.
तो मेनली जो NSG होती है वो आपकी टास्क ओरिएंटेड फोर्स होती है, जिसका काम होता है देश के अंदर अगर कोई भी आतंकवादी।